जय गुर्देव और दोस्तों मेरे चैनल सिद्ध सावर मंत्र में आपका एक बार फिर से हारदिक स्वागत है और देखिए आज मैं आपके सामने जो एक साधना आपको देने वाला हूँ वो एक बहुती दुरलब और विसेश साधना है जीवन की एक सर्वस्रिष्ट साधना ह आप सिवरात्री के दिन कर सकते हैं किसे सौम्मार के दिन कर सकते हैं नम है सिवाय देखिए यह पंचाक्षर मंत्र है अगर ओम लगा देते हैं तो यह सडाक्षर मंत्र हो जाता है और यह जो मंत्र है यह जीवन के पिरतियेक कारिये पिरतियेक आपकी जो समश्या है सब का निवारण करने में पूर्ण रूप से सक्षम है इस मंत्र की साधना प्रतियक व्यक्ति को करनी ही चाहिए देखिया हमारे जो मंत्र हैं उन सभी मंत्रों में जो नम्ह सिवाय है वो मंत्र बहुती सीधा है सरल है और एक तरीके से मानिये कि बहुत ही जीवन के लिए अनकूल भी है और सही तो यह है कि जिस प्रकार से देखो देवादी देव महादेव हैं भगवान संकर वो एक दम सौम्मे हैं और सीग्र प्रसन होने वाले हैं वो एक अगरदानी है और हमारे पूर्वजों ने भी इस मंत्र के बारे में बहुत कुछ चर्चाएं विशेश रूप से की हैं जो ग्रंथों में और सास्त्रों में लिखित भी हैं कि इस मंत्र के अंदर अद्भुत छमताएं हैं भगवान सिव का सबसे प्रिय मंत्र है और ये जो मंत्र है ये आम बोलचाल की भासा में भी कोई बहुत ज़्यादा मतलब यूज ही होता है अब देखिए और साथी साथ एक चीज़ोर भी है कि इसके कोई दुस्परिणाम भी नहीं है मतलब कि और जहां आप तीब्र मंत्र हैं या तंत्रोक्त साधनाएं हैं उनको जहां आप करते हैं तो उनमें आपके लिए कुछ दुस्परिणाम होने की संभावनाएं भी रहती या हाला कि सात्विक साधनाओं में नहीं रहती हैं कुछ भी ऐसी समस्याएं लेकिन ये एक ऐसा मंत्र है जो सिव मंत्र है इसमें आप से अगर कुछ गलत भी हो जाए तो तब भी आपके लिए किसी प्रकार की भी कोई भी परेशानी नहीं है ये जो पंचाक्षर जो मंत्र है यह यह बहुत छोटा है और छोटा होते हुए भी यह अपने अंदर बहुती गूड रहस्यों को समाय हुए है देखिए भगवान सिव कौन है जो जनम और मिर्टू से रहित हैं जो कभी भी खत्म नहीं होते हैं सभी देव जिनको नमन करते हैं और विशेश रोप से गहन जो बहुत ही गहरे ध्यान में और सभी पापों को हल करने वाले भी हैं यह जो हमारे सभी पाप हैं उन सभी पापों का समन भी करते हैं और सास्त्रों में तो एक प्रकार से यह कहा गया है कि यह सर्व भुशन हैं निल कंट हैं पूरे विश ब्रह्मांड में व्याप्त हैं यह और जो सर्व गुरू हैं वो सिव ही हैं अब आप यहां पर एक चीज़ समझें सर्व गुरू यानि कि जितने भी गुरू सभी गुरू कोई भी हो वो सिव ही है अब यहां पर एक बात आ जाती है कि बहुत से लोग यह कहते हैं कि भाई एक देहदारी गुरू होना चाहिए उनसे हम कुछ बाते तो पूछ सकते हैं या कुछ समस्या है तो उसका समाधान कर सकते हैं लेकिन भगवान सिव को अगर गुरू मान ले तो फिर वहां हम उनसे कैसे मतलब अपने समस्याओं का निवारन करवाएं कैसे उनसे बात करें तो देखे यहां पर बातें करने की अवश्क्ता नहीं है जरूर नहीं है कि गुरू आपको बताएगा आपसे बात करेगा तब ही उसका समाधान होगा गुरू तो आपको उस रास्ते की तरफ आपकी जो आत्मा है जो आपका मन है उस रास्ते की तरफ आटोमेटिक ही खीच करके ले जाते हैं वो उसमें उनको कहने की आवा सकता नहीं है आपको उस मोड पर ला करके खड़ा कर देंगे जो वो चाहते हैं जैसा आपको होना चाहिए उस वक्त तो इसमें ना तो बात करने वाली बात है कि भई वो बताएंगे तब होगा तो इसमें भगवान सिव आपको उसी रास्ते पर ले करके जाएंगे और उसी तरीके से आपका मन परिवर्तन होगा उसी तरीके से जो साधनाय कर रहे हैं जो सक्तियां हैं उनसे भी जो गुरु है उनसे जो भी कुछ वारतालाप होगा। वो उसी के अनुसार होगा। जो सिव चाहते हैं। क्योंकि सिव के पास ही सारी सकतियां हैं। पूरे विश्व में वही व्याप्त हैं। उनके अलावा कोई दूसरा नहीं। तो फिर जब सारी सकतिया उनके अंदर समाहित हैं और आप कहते नहीं जब गुरु के पास ही सारी सकतियां हैं. तो भाई गुरु की सेवा करोगई तो गुरु स्वैम ही उन शक्तियों में से निकाल करके आपको दे God आपको टेंसन की क्या जुरूरत है ये तो एक वह वाली बात हुई कि भई उनके पास में जिस व्यक्ति के पास में सारी चीजें हैं जिस व्यक्ति के पास में सब कुछ है तो उसी के ऊपर आप संदेह कर रहे हों कि भई हम उनको गुरू मानेंगे तो हमें सक्तिया कैसे मिलें सकते हमारे साथ कुछ बुरा होगा तो पिर हम किस से निवारण करवाएंगे अरे भाई तुम एक जो मैन अधिकारी है उसी के पास जा रहे हो और सोच रहे हो कि जो नीचे चपडासी है वो चपडासी तुम्हें रोकेगा जब तुम जो बड़ा अधिकारी है उसके सानिध में हो और उसकी आपके उपर विसेस किरपा है और उससे आपकी मितरता है या फिर आप उसके सिस्से हैं कुछ भी हैं तो हिम्मती नहीं है जो नीचे वाला जो चौकिदार है वो आपको रोक दे यहां बहुत कम व्यक्तियों के समझ में यह बात आती है खेर मैंने बता दी आपके समझ में आ गई होगी अब तो इसलिए भगवान सिव को गुरु मान करके भी आप साधनाय कर सकते हैं और मैंने आपको पहले भी बताया है स्वामे निखलेश्वरानन जी ओम परमतत्वाय नारानाय गुरुभ्यो नमे इस मंत्र म और भगवान सिव ओम नमह सिवाय इस मंत्र में कोई भी अंतर नहीं है ये सिर्फ हमारी समझ का अंतर है क्योंकि गुरु ही सिव हैं और सिव ही गुरु हैं बस यहां ये समझ लीजिए आप अब देखिए ये जो मंत्र है इस मंत्र की साधना अगर आप करते हैं तो आपको बहुती ज़्यादा तीब्र और जो और दूसरी साधनाएं हैं उनमें भी आपको इस मंत्र की साधना से लाब प्राप्त होगा। मैंने पहले भी और वीडियो दी हुई हैं उन वीडियो में भी मैंने आपको बताया है। ओम्नम्ह स्वाय की साधना भी मैंने आपको बताई है गुरू कैसे धारण करें वो भी मैंने बताया है दूसरी वीडियो में और यहां पर भी मैं आपको बता रहा हूं इसमें मैं आपको गुरू धारण करने के लिए भी बता दूँगा कि कैसे करना है साधना कैसे की जाएग वो भी मैं आपको बताऊँगा क्योंकि देखिए जो इस विश्व के अंदर जो ज्ञान है जो साक्षात पार ब्रह्म है जो पर्मानंद है वो सिव ही है तो इसलिए आप ये ना सोचें कि भाई सिव की हम जो मंत्र की साधना करते हैं नमह सिवाय करें या ओम नमह सिवाय करें उसमें आपको कुछ अनुभव नहीं हो रहे हैं क्योंकि आज के समय में व्यक्तियों की समस्या क्या है व्यक्तियों की समस्या ये है कि वो तुरंत फल चाहिए उनको उनको चमतकार चाहिए और चमतकार को वो नमस्कार करना चाहते हैं जबकि साधनाय तपस्या पूजा ये सब चमतकार की वस्तू नहीं है यह अपने आपको मोक्ष की तरफ ले जाने की क्रिया है कि भाई हम मोक्ष की तरफ जाएं चमतकार तो हाथ की सफाई करने वाले बाजीगर जादू वाले भी दिखा देते हैं वो आपकी आँखों के सामने दिखा देंगे लेकिन क्या आप उनको उस चमतकार के भरो से अपने उनके कह हुए जो भी वो कहें उस बात को मानने को तयार हो जाओगे क्या या एक जो बाजीगर होता है न वो सभा के बीच में खड़ा हो करके आप से एक रुपे लेता है उस एक रुपे के बदले वो आपको दो रुपे क करके देता है कि मैं इस एक रूपे के दो रूपे कर दूँगा और वो करता भी है लेकिन अगर वो एक रूपे के बदले दो रूपे करना चाहिए कर देता है तो भाई उसे खेल दिखाने की जरूरत क्या है उसको खेल दिखाने की जरूरत ही तो घर बैठके कर लेगा एक या कटोरा लेकर के भीक मांगने की क्या ज़रूरत है आप इस चीज को नहीं समझते हैं उसी तरीके से कही जगे मेरे सामने ऐसे वाकिया आ जाते हैं कि मेरे पास में मैसेज भी आया था है कि एक व्यक्ति ने का है जी मैं आपको परी की साधना दे दूआ उसका ट्रांसफर मै देने होंगे और मैं उससे पुझा पाठ करूँगा पुझा का सामान लगेगा और 20,000 रुपे आप देंगे तो मैं यहां से आपके लिए परी ट्रांसफर कर दूँगा और वो परी आपको सब कुछ ला करके देगी आपको रुपे ला करके देगी धन दौलत सब कुछ कही परी से भी ला करके देगी वो आपको अब बात वही आती है कि भाई अगर वो रुपे ला करके देगी तो फिर तुम्हें रुपे मांगने की आवशक्ता क्या है भाई 20,000 रुपे तुम किस बात के मांग रहे हो तो उस 20,000 रुपे की आवशक्ता क्या है अगर वो परी ला करके देगी या फिर ट्रांसफर हो जाएगा ऐसे तो ऐसा नहीं होता है आप यह सब्सक्राइब कि मेरे यह बात कहने से बहुत सो लोगों को बहुत चुड़ोगी और वो अनापसर आप कॉमेंट भी करेंगे लेकिन मुझे कोई परवाह नहीं है इस चीज की क्यों नहीं है क्योंकि सत्य कभी छुपता नहीं है और सत्य कभी जुकता नहीं है सत्य सत्य ही रहेगा और सच्चाई यही है ठीक है तो मेरे कहने का सिधा सा यहां पर मतलब है कि भाई यह कोई चमतकार की वस्तु नहीं है ओम नमह सिवाय मंतर जाप करना या नमह सिवाय मंतर जाप करना यहां चमतकार जो है लोग उसी साधना को सच माल लेंगे कि इस साधना में बहुत पावर है कि हमें चमतकार हो रहे हैं इसमें तो अनुभव हो रहे हैं मेरे सामने बहुत से कैसे केस आते हैं कि कहते हैं कि हमें अनुभवी नहीं हो रहे पता नहीं हमारी साधना कैसी चल रही है अरे तुम्हें अनुभव से मतलब क्या है तुम यह देखो ना कि तुम्हें उसका लाब प्राप्त हो रहा है कि नहीं हो रहा है होगा एकदम नहीं होगा थोड़ा टाइम लगेगा ठीक है अब यहां पर आपको यह जो साधना है यह साधना आपको जो नमह सिवाए की साधना है जो पंचाक्सर मंत्र है उस मंत्र की साधना आपको करनी है और इस मंत्र से आपने देखा भी होगा बहुत पुराने टाइम में द्वापर में या फिर त्रेता युग मे या सत्यूग में भी, लोग इस मंतर की साधना किया करते थे, और इसी से, इस मंतर से ही विशे इस, उनको सक्तियां पराप्त होती थी, भगवान सिव सक्सात उनके सामने प्रकट हुआ करते थे, और, लेकिन आपने यह नहीं सोचा, आपने ये तो सोच लिया कि भगवान सिव उनके सामने प्रकट हुए भगवान सिव ने वरदान दिया लेकिन ये नहीं देगा कि उन्हेंने कितने हजार वरस तक तपश्या की ये भी सोचो अगर उस वक्त में व्यक्ति की दस हजार वरस की आयू थी जैसे जैसे यूग परिवर्तन हुआ उसी तरीके से आयू भी कम होती गई इनसान की तो अब अगर उस वक्त में दस हजार वरस की आयू थी तो फिर उसनों ने हजार वरस तक तपश्या भी करनी पड़ी उन्हें तब भगवान जाकर के सामने प्रकट हुए अब मालिय दस हजार है और दस हजार में से उन्होंने एक हजार वरस तपश्या की और एक हजार वरस की तपश्या में भगवान सामने प्रकट हुए तो पूरी उमर का कितना percentage होता है 10% यानि अपनी पूरी उमर की 10% उमर उन्होंने तपस्या की और आपकी उमर कितनी है लगभग एक व्यक्ति की उमर 60 या 65 या 75 वरस तो होती है न उसका 10% कितना बनता है साथ साल, आठ साल, साड़े-च्छे साल यही तो बनेगा क्या आपने इतनी दिर वरस तपस्या की आप तो चाते हो कि पांच-छे दिन में ही सब कुछ सामने आ जाए कैसे हो जाएगा भई देखो सत्य यही है भले ही कोई माने या ना माने लेकिन सच्चा यही है ठीक? आप आगे बात करते है सादना की हाला कि कुछ लोग कहेंगे जी आप तो भेकार की बात है करते हो लेकिन जो कुछ कहेंगे ना सब तो नहीं कहेंगे कुछ उन कुछों से मुझे कोई वास्ता नहीं है ठीक है? अब बात आते हैं यहां पर कि भाई ओम नमह सिवाय या नमह सिवाय जो मंत्र है उस मंत्र को हम कैसे सिद्ध करें कैसे उसका मंत्र जाप करें कैसे गुरुधारण करें अब मंत्र आप कोई सा भी सिव मंत्र गुरुधारण में बोल सकते हैं ठीक है चाहे आप नमे सिवाय करो या ओम नमस सिवाय करो, कोई फारक ने पड़ता ह। और यहां पर ये साधना जीवन की सर्वसरिष्ट साधना है। सब कुछ प्राप्ता किया जा सकता इस साधना से। अब यहां पर ये साधना आप किसी भी सौमार से सुरू कर सकते हो, और महा सिवरात्री सिवरात्री से भी आप इस साधना को सुरू कर सकते हो साधना सुबह के टाइम ही करनी है आपको अब आप उसको चार बजे से आठ बजे के बीच में कभी भी कर सकते हो ठीक है इस साधना में आपको जो मुख्य रूप से विसेश आपको दो सामगरियों की आवशक्ता होगी एक तो आपके लिए सिवयंत्र ठीक है और दूसरा रुद्राक्ष की माला इस फटिक की माला से भी कर सकते हो लेकिन रुद्राक्ष की लो तो अच्छा है और अगर इस फटिक की भी है तो ठीक है यह दोनो सामगरिय आपकी मंत्र सिद्ध प्रान पितिश्ट नयुक्त हों और ऐसी सामगरिय अगर आपको चाहिए तो मैंने वाटसाप नमर आपको दिया हुआ है वहां से आप मुझे वाटसाप कर सकते हैं वीडियो में ही दिया है और वो सामगरी आप प्राप्त कर सकते हैं सामगरी आपको 100% मिलेगी ठीक है इसके अलावा इस सामगरी के अलावा आप तस्वीर सामने भगवान सिव की रख सकते हो अगर आपके पास सिविलिंग है तो वो भी स्थापित करके रख सकते हो पारद सिविलिंग है तो वो भी रख सकते हो इस फटिक का है तो वो भी रख सकते हो या फिर नॉर्मल मिट्टी का है तो वो भी रख सकते हो वो अपनी अपनी इच्छा के उपर डिपेंड है अब देखें किसी व्यक्ति के पास में पैसा है तो वो पारद सिवलिंग भी रखता है जो की विशेश पवित्र है और किसी की पास पैसा नहीं है तो वो भई मिट्टी का सिवलिंग भी रखता है तो वो अपनी अपनी इच्छा के उपर डिपेंड है आप कोई सभी रख सकते हो लेकिन जो विसेश रूप से जो चाहिए वो यंत्र और आपको ये माला की आवश रखता है ये आप ले करके ही साधना करें ठीक है अब इस साधना को प्रातहकाल में उठेंगे आप इसनानादी करके निवर्त हो जाएंगे बिलकुन और आपको जो है सात्विक रह करके और पूरी तरीके से स्रद्धा के साथ आपको ये साधना करनी है जब तक स्रद्धा नहीं होती है तब तक कोई भी साधना सिद्र नहीं होती है कोई भी अनुभव प्राप्त नहीं होते हैं सफेद रंग का आसनले या पीले रंग का सफेद रंग का वस्तर दारण कर सकते हैं या पीले रंग का ठीक है और जो सामने आपकी चौकी है उस चौकी पर भी आप या तो सफेद या पीलेवे रंग का वस्त्र भीचहालें साधुना आपको पूरभ दिहा या उत्तरदिशा की तरफ मुख करके आपको बैठ करके ही करनी है और इस साधना को आप किसी भी एकान्त फारोम में भी कर सकते हो अपने पूझया घर में भी कर सकते हो, ठीक है, ऐसा कोई प्रतिबंग नहीं है, साधना सुभह और शाम में भी कर सकते हो, दो टाइम भी कर सकते हो, साधना चाहे हो, तो तीन टाइम भी कर सकते हो, जिन व्यक्तियों के पास टाइम है, वो तीन टाइम भी करेंगे, दो टाइम भी करेंगे, और ठीक है यह ब्रह्मूर्थ का टाइम होता है थोड़ा तो इसमें करो तो अच्छा रहेगा और अपने सामने एक स्टील या फिर तामवे की कोई भी प्लेट रख लें और साथ ही एक दीपक जो शुद्ध घीका हो वो आप जला करके रखें और पूरे साधनाकाली यानि मंत्र जाप जब तक आप मंत्र जाप करेंगे तब तक वो दीपक जलता रहना चाहिए उसमें इतना घी भरके रखें कि वो जलता रहे अगर बत्ती धूबत्ती जो भी आपके पास है वो भी रख लें पुस्प रख सकते हैं किसी भी रंके हो चाए सुगंदित हो और थोड़े च कुमकुम केसर का भी टीका लगा सकते हैं चंदन हो तो उसका भी लगा सकते हैं सफेज चंदन हो तो उसका भी लगा सकते हैं अब यहां पर आपको क्या करना होता है कि जब यह सब चीजें आपके पास हो जाएंगी तो आपको क्या करना होगा अगर आपके कोई गुरू आपने पहले ही धारण किये हुए हैं कि जो भी आपके गुरू है तो फिर आपको अपने गुरू का जो चित्र है वो जरूर वहां पर रखना है देखिए सिवी ही गुरू है ये भी आपको पता है मैंने बता भी दिया है तो इसलिए उसमें टैंसन लेने की जरूत निया कि हम और अगर जो मेरे गुरु भाई हैं जिन्होंने स्वामी निखलेश राजन जी को गुरु माना है उनका गुरु मंत्र है तो वो गुरु जी की तस्वीर जरूर रखें और सबसे पहले तो गुरु पूजन ही होना चाहिए ठीक है अब जरूरी नहीं है कि सभी लोग भगवान किसी तरह का व्यवधान नहीं है बीच में जैसे भी करना है वैसे करो आप बिलकुल आजाद हो उसके लिए अब यहां पर सबसे पहले गुरु का पूजन होगा गुरु जी से प्रातना करेंगे हाज जोड़ करके कि गुरु देव मैं ये सिव साधना करने जा रहा हूँ इ ले आप मुझे आशिरवाद दीजी आग्या प्रतान किजिए और गुरु मंत्र जो भी आपका है उसका एक माला का जाप जरूर करने ठीक है चाहे आप ओम नमस सिवाय का ही करो अगर भगवान सिव को माना है तो फिर तो सिवी ही सामने है पूजन उनी का करना है और अगर पहले से ही कोई गुरु मंत्र लिया हुआ है तो उसी गुरु मंत्र का आप जाप करेंगे अब बात आती है भगवान सिव की अगर आपने उनको ही गुरु माना है तो फिर पूजन भी आपको उनका ही करना है और फिर आपको ओम नम्ह सिवाय मंत्र जाप एक माला का कर भी स से चंदन से कुऊंखुम केसर जो भी आपके पास है तिक और इंत्र का बी आपको पूझन करना पुष्प विच अठाना है चंदन करना ऒठीफ nah या केसर हो तो केसर का भी लगा ठीक है, मिठाई का भोग भी लगा सक्ते हो, क्योंकि अगर आपकी इच्छा है तो लगा सक्ते हो, भिलकुल एगदम कोई दिक्कट नहीं है उसमें, और यह जो आपको साधना है उसमें आप अब संकल्प लेंगे, अब संकल्प आपको कैसे लेना है, अगर आपको गुरु धारन करना है तो उसके लिए आप संकल्प लेंगे कि मैं अपना नाम बोलें अपने पिता का नाम अपना गोत्र और इस्थान का नाम बोलें जहां पर आप रहते हैं भगवान सिव आपको गुरु धारन करता हूँ आज से और आप मेरे गुरु बन करके मुझे साधना मार्ग में आगे बढ़ाएं और मेरे सभी कष्टों का और साधना के मार्ग में आने वाली सभी बाधाँ का निवारन आप करें ठीक है और आप मुझे अपना सिश्चे स्विकार करें और जो जल है आपने अपने सीधे हाथ में लिया है उस जल को आप प्रत्वी पर छोड़ दें और अगर आप साधना ही कर रहे हैं तो फिर आपको उसमें अपना वो जो लास्ट में मैंने बताया आएंदा कि गुरु धरन करता हूं वहाँ पर आपको चैंज करना है वहाँ पर कैसे कि मैं अपने हाथ में जल लेकर के सीधा-सीधा संकल्प लेना है अपना नाम पिता का ना करूंगा और 21 दिन में 11 दिन में 31 दिन में पूर्ण करूंगा इस प्रकार से संकल्प ले करके और उसको फिर जल को जमीन पर छोड़ दें और जो आपने संकल्प लिया है फिर उतने दिन के बाद में आपको वो जरूर पूरा करना चाहिए अगर किसी वज़य से साधना खंडित हो जाती है तो फिर आप छमा मांग करके दुबारा से साधना करें फिर उसको पूर्ण करें ठीक है अब इसमें लास्ट में क्या करना है आपको कि आपको करण्यास करना है अगर आप करना चाहते कर सकते हैं नहीं भी करते हैं तब भी कोई दिख्कत देखे कुछ लोग ऐसे हैं जिन पर जिनको नहीं आता है वो पड़े लिखे जाज़ा नहीं है तो उनको वो ना भी करेंगे तब भी कोई बात नहीं है लेकिन जो करना चाहें वो कर भी सकते इसमें आपको जो बोलना है करण्यास में नम अंगुष्ठा अब्याम नम है ठीक है अपने जो अंगुठा है उसको इसपर्श करना है और में तरजने आप्याम स्वाह सी मध्यमा वशत वा अनामिका भ्याम हम यह कनिष्ठ का भ्याम वशत यह आप करा न्यास कर सकते हो उसके बाद हरद्यान न्यास भी आपको करना है ठीक है अगर करना चाहिए कर सकते हैं नहीं करना चाहिए तो तब भी कोई बात नहीं है मैं आपको बता रहा हूं मेरा काम है बताना ठीक है और जितना मैंने बता है उतना कर ले बस इसमें आपको बोलना है हिर्द्यान न्यास में ने हिर्द्याय नम्हे में सिरसे स्वाहा सी सिखाय वशत वा कवचाय हूं यह न पूरा करें उसके बाद में भगवान सिव को ध्यान करके ओम नमह सिवाय अनादी सकते अस्त्राय फट ये आप बोलें और फिर ध्यान करेंगे हाद जोड़कर करपूर गौरव करना वतारं संसार सारं भुजगेंद्रहारं ये बोल करके और फिर आपको भगवान सिव के मंत्र का जाप सुरू कर देना है इसके बाद आप रुद्राक्ष की माला से करें या इस्पटिक की माला से करें कोई सीज़ भी माला से आप कर सकते हो जाप अब यहां पर आपको मैं एक चीज़ बता देता हूं कि या तो आप नम्हे सिवाय मंत्र का जाप करें ओम हटा सकते हैं अगर नहीं अटाना चाहें तो ओम नम्हे सिवाय भी कर सकते हैं जिनको अच्छा लगे कि नहीं मुझे तो ओम नम्हे सिवाय का जाप करें और जिनको को लगे कि नहीं मैं नमह सिवाय का ही करूं तो आप उसका भी कर सकते हों अंतर कुछ नहीं है सब बराबर है ठीक है तो यहां पर आप पंचाक्षर सटाक्षर इन मंत्रों का सबका मिला जुला प्रभाव है कोई अलग नहीं है अब यहां पर आपको एक चीज मैं और बता देता हूं कि आपको कितने दिन साधना करनी है जितने दिन का आपने संकल्प लिया है उतने दिन में आप पूरा करें और उस जो भी आपको जितने मंत्र का भी जाप करना है उन्हें सभी मंत्रों की गणना करके आप मालायों की गि करता हूं currently के यहां पर एक भेदोर है कि अगर आप 501 की हवbl करते हैं दुस 가91 अजरी है थीजान का घंट्र करते हैं तो फिर आपको सवालाख मंत्रों का जाप करने के बाद हमन करते हैं और आप पने पता है कि वह नहीं हैं कि मुझे हमन करना नहीं आता हुझे तरपन के नहीं आता मुझे मार्जन नहीं आता कुछ नहीं आता और मैं नहीं करना चाहता तो आप क्या करेंगे उस हवन के बदले मार्जन जितने मंत्रों का करेंगे उसके बदले और तरपन जितना करेंगे उसके बदले आप क्या करेंगे कि 25,000 मंत्रों का जाप एक्स्ट् कर लें तो आपको ना तो हवन करने की जोड़त ना मारजन ना तरपन और डेड़ लाख मंत्रों का जाप 11 दिन में पूरा करो या 21 दिन में पूरा करो या 31 दिन में पूरा करो उसी हिसाब से आप अपने मालाएं गिल ले कि फिरती दिन मुझे कितनी मालाएं करने पड़ेंग कि जब हमारा मंत्र जाप डेड़ लाक होगा अब यहां पर आपको एक बात और भी बता देता हूं कि अगर आपकी माला 108 मोती की है तो तब भी आपके 100 मंत्र ही काउंट किये जाते हैं अगर आपने 21 माला का जाप किया तो मंत्र जप संख्या कितनी हुई 2100 यही होगी क्योंक आपका कहीं पर असुद्ध उच्चारण हो जाए मंत्र का तो उसकी भरपाई हो जाए बस एक्स्ट्रा इसलिए होते हैं अगर माला 105 दाने की है तब भी मंत्र के लिए काफी है 101 दाने की है तब भी चलेगी ठीक है उससे कोई फरक नहीं पड़ता है तो 100 यानि कि 100 ही आपक करके चले अगर आपने टेर्ट देरstart मंत्रों का जाप आपको कर ना है तो आपकी मनेंगी वह 1500 tai100 माला होंगी कि पंस्ला हो को करना है तब आपका डेड़ लाख मंत्र जाप पूरा होता है और पंद्रे सो माला आप कितने दिन में करोगे कितनी माला आप परड़े कर सकते हो उसी हिसाब से उनको गुणा भाग कर लेना ठीक है तो यह साधना आपको उतने टाइम में पूरी करने है अब अगर माल लिया कि आप पचास माला सुबह करते हो पचास माला शाम को करते हो तो फिर आपका पूर एक दिन में सौ माला हो गई यानि कि दस हजार मंत्रों का जाप आपका हो गया उस तरीके से तो उस तरीके से आपकी जो साधना है वो पंद्रे दिन में पूरी हो जाती है उसके बाद आपको ना हवन करने की ज़रता है मारजन ना तारपन कुछ करने की आवश्कता नहीं है लेकिन एक बार ये साधना पूरी होनी ही चाहिए डेड़ लाग की संख्या की उसके बाद ही फिर कोई साधना करें तो ज़्यादा अच्छा है ठीक है और इस साधना को करने से सभी प्रकार के रोगों से आपको निजात मिलती है सौभाग्य की आपको प्राप्ती होती है सुख मिलता है आपको सम्मान हर जगे मिलेगा ठीक है संपत्ति आपको मिलेगी इसी से इस मंतर से कोई ऐसा कारिया नहीं है जो ना हो सके और अब इस मंतर की साधना करते टाइम आपको पूर्ण रूप से ब्रह्मचरी अवरत का पालन करना है मन से और तन से मैं आपको देखिया हर वीडियो में बताता हूं मन और तन दोनों बताता हूं लेकिन बहुत से व्यक्ति तन से तो करते हैं पर लेकिन मन से नहीं हो पाता है इसलिए मन से जरूर करें सोच अपनी सही रखें बस और दूसरा यमनियम के जो सिध्धानत हैं उनका जरूर पालन करें कैसे कि बहुत किसी को यह रिशा नहीं दोएस वगरा ये सब चीजों से अलग हट जाए जब तक आप साधना करें तब तक सात्विक भोजन करें सात्विक विचार रखें अपने आचरन आपका सुद्ध होना चाहिए अब कुछ लोग जो करते हैं साधना तो कर रहे हैं लेकिन वहाँ फिर कुछ और ही चल रहा है तन से तो आप ब्रह्म चर्य अवरत का पालन कर रहे हैं लेकिन मन से नहीं हो पा रहा है किसी भी इस्त्री को देखने के बाद आपके मन में विकार पैदा हो जाते हैं तो साधना फिर खंडित होने के चांसिज होते हैं जादा इसलिए इन चीजों पर विशेज ज्यान रखें ठीक है और साधना में आपको अनुभव होते हैं तो ठीक है बहुत अच्छी बात है नहीं भी होते हैं तो गवराने की अवस्चता नहीं है किरपा प्राप्ती तब भी होगी जरूरी नहीं है कि साधना में अनुभव हो तब ही वो सही मानी जाएगी सही तो वो तब भी है आप कर रहे हो फल आपको तब भी मिलेगा ये जरूरी नहीं है कि आपको अनुभव ही हो ठीक है तो इस साधना को करिए और साधना में पूर्ण सफलता प्राप्त किये एक ही वीडियो में मैंने पूरा समझाने की कोशिस की है और जिनको समझ में आ गया है बहुत अच्छे उनकी बले बले है और नहीं आया है तो फिर दूबारा से वीडियो एक बार फिर देख ले ठीक है इसी के साथ मैं आप से विदा लेता हूँ मेरे साथ बोलिये बोलिये वीर बजरंग बली हनुमान जी माराज की जये बोलिये मेरे परमहन सगुर्देव की जये